तो आज हमें सीखना है कि किसी भी एक ऑब्जेक्ट को कैसे हम कट कर सकते हैं, दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, दो या दो से ज़्यादा पार्ट में। तो देखिए उसके लिए हमें सब टूल में, ये लास्ट लेसन नंबर आठ में हमने सब टूल को समझ लिया था। अभी इसी को कंटिन्यू करके यहाँ पर देखिए एक split का ऑप्शन आ रहा है, इसको क्लिक करेंगे तो इसमें बहुत सारे ऑप्शन आ रहे हैं। तो इनके थ्रू हम क्या करते हैं, किसी भी ऑब्जेक्ट को एक से दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, एक से दो पार्ट या दो से ज़्यादा पार्ट चाहिए, ठीक है। तो अभी आप देखो यहाँ पर कि ये सिंगल पार्ट है, कैसे पता चलेगा, ऊपर आप देखोगे तो ये देखिए सिंगल लेयर पे है, एक सिंगल ऑब्जेक्ट है। हम चाहते हैं ये एक से ज़्यादा ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट हो जाए, तो इसको हमें कट करना पड़ेगा। कैसे कट करेंगे, तो देखो सबसे पहले यहाँ पर हमारे पास में ऑप्शन आ रहा है ग्रुप split का। तो ग्रुप split के थ्रू अगर हम करेंगे तो ये ग्रुप क्या होता है, तो आप अपने कीबोर्ड से शिफ्ट और एफ बटन दबाओगे तो ये देखो वायर फ्रेम दिखाई दे रहा है, लाइन में दिखाई दे रहा है और सिंगल कलर हमारे पास में आ रहा है। तो ये सिंगल कलर एक ग्रुप है हमारा, लेकिन हमें यहाँ पे क्या है ग्रुप split, तो एक से ज़्यादा ग्रुप होगा तो इसके थ्रू split कराएंगे ना, पर एक ही ग्रुप है, एक से ज़्यादा ग्रुप बनाने पड़ेंगे इसका मतलब। तो आप कंट्रोल और शिफ्ट बटन को प्रेस करेंगे और जितना भी सिलेक्टन सिलेक्शन आप करेंगे ड्रैग करके ये, तो ये देखिए सिलेक्ट हो गया है और कंट्रोल और डब्लू प्रेस करेंगे तो इस पर एक नया कलर असाइन हो जाएगा। वापस से लाने के लिए कंट्रोल शिफ्ट बटन बाहर क्लिक कर देंगे कहीं पर भी, तो ये पूरा ऑब्जेक्ट आ गया। अब देखिए इसमें दो ग्रुप बन गए, एक और ये ऑब्जेक्ट अभी सिंगल ही है, ये देखिए यहाँ पर ऑब्जेक्ट अभी सिंगल है लेकिन हमने दो ग्रुप बना दिए। इसी टाइप से अगर आपको एक से ज़्यादा करना है तो कंट्रोल शिफ्ट बटन दबा के फिर से ड्रैग करेंगे तो एक और ग्रुप बन जाएगा, पर इसको कलर देना पड़ेगा। कलर देने के लिए कंट्रोल डब्लू बटन प्रेस करनी पड़ेगी और कंट्रोल शिफ्ट के साथ में बाहर क्लिक करना पड़ेगा। देखिए अब तीन बन गए। ऐसे आप कई सारे बना सकते हैं जितने पार्ट में आपको इसको डिवाइड करना है। तो अब जब ये हो गया तो आपको यहाँ split में जाकर ग्रुप split पे क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करोगे ये बोलेगा इसको अंडू नहीं कर सकते हो आप, तो हम बोलेंगे हाँ ठीक है नहीं करना है। तो अब देखो ये तीन पार्ट में डिवाइड हो गया। ऊपर चलेंगे सब टूल में तीन लेयर्स में डिवाइड हो गया। तो आप किसी भी लेयर को अब हाइड कर सकते हैं, जैसे ये लेयर हाइड कर दी, ये लेयर हाइड कर दी या फिर ये लेयर हाइड कर दी, क्योंकि ये तीन पार्ट में बना हुआ है इसलिए तीन लेयर में डिवाइड हो चुका है। तो आप किसी भी लेयर को सिलेक्ट कर सकते हो और यहाँ से मूव करा सकते हो। ये देखिए इसके साथ कुछ भी करना है, इसको सिलेक्ट कर लो आल्ट के साथ में, इसको रोटेट करा सकते हैं, क्योंकि ये तो आप डिवाइड हो चुका है ना तीन तीन पार्ट में, इसको अंडू कर लेते हैं। अब ये तीन पार्ट में तो डिवाइड तो हो गया है, लेकिन अब इसको जोड़ना भी है। तो अब देखो नीचे एक ऑप्शन आ रहा है MERge का, इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर एक ऑप्शन आ रहा है MERge डाउन का। MERge डाउन का मतलब कि डाउन वाली जितनी भी लेयर है उनको MERge कर लेगा। तो आपको सिलेक्शन हमेशा ऊपर वाली लेयर पे रखना है। तो नीचे दो लेयर हैं, इनको जोड़ना है, तो हमें यहाँ MERge डाउन दो बार क्लिक करना है। एक बार क्लिक किया तो यहाँ पर आप देखो कि एक लेयर उसने जोड़ दी है और दूसरी वाला अगर आप क्लिक करोगे तो वो दूसरी लेयर को भी जोड़ देगा। आप देखिए फिर से उसने एक सिंगल लेयर बना दी आपकी। तो split से हमने ग्रुप split करके देख लिया, पहले ग्रुप बनाया और फिर ग्रुप split कर दिया, तो उस ऑब्जेक्ट को तोड़ दिया तीन पार्ट में। उसके बाद में MERge करने पे गए तो हमने यहाँ MERge डाउन के थ्रू उसको MERge भी करा लिया। तो एक ऑब्जेक्ट को तोड़ना और जोड़ना हमने सीख लिया है। अब split में चलते हैं, यहाँ पर कुछ और ऑप्शन है, जैसे यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है split टू पार्ट। ये split टू पार्ट तब यूज़ होता है जब किसी ऑब्जेक्ट, जब एक ऑब्जेक्ट कई छोटे छोटे ऑब्जेक्ट से जोड़ के बना होता है। इस एग में हम कुछ और डुप्लीकेट कर देते हैं। लेट्स कि हमने तीन एग बनाए और डब्लू प्रेस किया, इस एग को थोड़ा सा रोटेट किया इधर साइड में और इसको इस साइड में लेके आते हैं यहाँ पर, और एक एग और था इसको रोटेट करते हैं इस साइड में और थोड़ा सा ऐसे लेके आते हैं। सॉरी स्केल हो रहा है, हमें मूव करना है यहाँ पर। तो ये तीन पार्ट में हमने ये ऑब्जेक्ट को ऐसे जोड़ दिया, पर अभी ये तीन अलग अलग लेयर में, तो हम चलते हैं ऊपर और MERge करते हैं इनको MERge डाउन के थ्रू। तो MERge हमने क्लिक किया, MERge डाउन एक, MERge डाउन दो। अब देखिए यहाँ पर ये ये सिंगल एक ऑब्जेक्ट बन गया। यहाँ पर तीन एक का एक सिंगल ऑब्जेक्ट बना दिया और तीन ऑब्जेक्ट जोड़ करके बनाया। तो अगर कभी भी ऐसा होता है या किसी सॉफ्टवेयर से आप इंपोर्ट करते हैं कि एक ऑब्जेक्ट है, उसके क्लॉथ भी साथ में आ रहे हैं, उसके शूज़ भी साथ में आ रहे हैं, उसके साथ में असेट्स, उसके वेपन्स वगैरह, गन वगैरह सब साथ में आ रही हैं, तो वो सब एक ही सिंगल लेयर में आ जाती हैं, तो उनको तोड़ना पड़ेगा आपको। तो यहाँ पर आपको split में जाना होगा और split टू पार्ट्स का जो ऑब्जेक्ट ऑप्शन आ रहा है इस पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे क्लिक करेंगे बोलेगा अंडू, इसको अंडू नहीं कर सकते, हमने ओके कर दिया। जैसे ओके किया, आप देखिए तीन अलग अलग लेयर में बन गया। अब तीन अलग अलग लेयर में बन गया तो अब इसका कुछ भी करना है, आप एक एक लेयर एक का वो आप कर सकते हो। तो यहाँ पर हमने एक ऑब्जेक्ट ऑप्शन देखा कि split टू पार्ट्स के थ्रू हम कैसे ऑब्जेक्ट को split करते हैं, ठीक है। ग्रुप split देखा, split टू पार्ट्स देखा। अब हम देखेंगे यहाँ पर split अनमास्क्ड और split मास्क्ड पॉइंट, ये क्या होता है ये भी समझते हैं। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले इस एक के दो लेयर जो होती हैं इनको हम डिलीट कर लेते हैं ताकि हमें ईजिली समझ में आए चीज़ें। और फिर यहाँ पर एक ले, लेयर और है उसको भी हम डिलीट कर लेते हैं। ओके, अब देखते हैं हमारे पास एक सिंगल लेयर है, राइट। इसको हमें split करना है, लेकिन ये भी ऑप्शन है इनके थ्रू। तो ये split अनमास्क्ड और split मास्क, ये मास्क और अनमास्क क्या होता है तो पहले ये समझ लेते हैं मास्किंग। तो मास्किंग में अगर जैसे हमें यहाँ पर मास्किंग पे काम करना है, मास्क एरिया बनाना है, तो कंट्रोल बटन प्रेस करके आप इस पे ऐसे चलाओगे तो देखिए जो ब्लैक ब्लैक हो रहा है ना, ये मास्क बन रहा है इस पे।
राइट, इतना एरिया मास्किंग एरिया बन गया। तो जितना एरिया ब्लैक है ये मास्क है और बाकी का जो एरिया है वो अनमास्क है। तो यही दो ऑप्शन आ रहे हैं। तो अगर आप मास्किंग के थ्रू किसी ऑब्जेक्ट को कट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। कैसे करना है, यहाँ पर देखिए इस ऑब्जेक्ट के ऊपर मास्क बन गया है, तो अब दो ऑप्शन है, दोनों ऑप्शन में से कोई भी यूज़ कर लीजिए। तो पहला ऑप्शन आ रहा है split अनमास्क्ड एरिया। तो जैसे हम इसको अनमास्क करेंगे, क्लिक करेंगे, तो देखिए यहाँ पर ऊपर लेयर में दो लेयर बन गई यहाँ पर, ठीक है। एक लेयर को हम हाइड करेंगे ये, तो देखिए ये जितना हमने मास्क एरिया बनाया था वो अलग आ गया और अनमास्क एरिया जो था वो अलग आ गया। तो अब हम चाहते हैं इनको दोबारा से जोड़ दें, लेकिन जोड़ने के लिए अब हम MERge डाउन का यूज़ नहीं करेंगे। यहाँ पर जो MERge डाउन का, हम MERge विजिबल का यूज़ करेंगे। MERge विजिबल का मतलब होता है जितनी लेयर आपकी हैं, जितनी यहाँ पर एक्टिव हैं और ये विजिबल हो रही हैं, वो सब एक साथ जुड़ जाएंगी। तो हमने दोनों लेयर को एक्टिवेट कर दिया है और यहाँ पर MERge विजिबल कर देंगे। जैसे MERge विजिबल करेंगे आप देखोगे ये तो लेयर यहीं पर रह गई, यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट नया आ गया MERge नाम से, इसको क्लिक कर देंगे तो ये एकदम देखिए सिंगल लेयर में जुड़ गया है यहाँ पर ये पूरा, ठीक है। तो हमने यहाँ पर split किया, split और MERge किया, MERge डाउन के थ्रू, MERge विजिबल के थ्रू, ऊपर यहाँ से देखेंगे split किया, ग्रुप से split कर लिया, split टू पार्ट्स कर लिया मास्किंग के थ्रू। ये दोनों एक ही ऑप्शन है, दोनों में से कोई भी करोगे सेम ही आउटपुट आएगा। तो हमने split और ये MERge के ऑप्शन देख लिए हैं। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे कुछ नए टॉपिक के साथ में। आप प्रैक्टिस करते रहना, चैनल, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और कमेंट बॉक्स में कमेंट भी करना। Thank you.